दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा trident लिमिटेड कंपनी के शेयर के बारे में। दोस्तों, बहुत अच्छी कंपनी और अभी इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी आ गए हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं। ऐसे में ये रिजल्ट आने के बाद इसमें चार्ट पैटर्न में कहाँ पर कौन से वो लेवल हैं जिनके बाद हमें ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है और बहुत ज़्यादा उम्मीद लगाई जा रही है इस कंपनी से, क्योंकि अभी इस कंपनी के शेयरों में हमें एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। दोस्तों, जहां पर जो इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए हैं वो बहुत ज़बरदस्त हैं। उन रिजल्ट्स के से आपको रूबरू कराऊंगा। साथ ही साथ यहां पर मार्केट के सेंटीमेंट थोड़े से नेगेटिव दिखाई देते हैं, लगभग एक एक परसेंट के आसपास यहाँ पर निफ्टी और सेंसेक्स दोनों गिर रखे हैं। तो ऐसे में आप सभी को क्या यहाँ पर एक पोजीशन बनानी चाहिए या ब्रेकआउट के लेवल का इंतजार करना चाहिए, वो सारी बातें इसी वीडियो में होंगी। सबसे पहले एक न्यूज़ पर चलते हैं। दोस्तों, मैं आप सभी को लेकर आया हूँ बिजनेस स्टैंडर्ड की वेबसाइट पर। Trident rise after quarter four jump one thirty seven percent to one eighty eight crore. दोस्तों, एक सौ सैंतीस परसेंट का इसमें आप सभी को मुनाफा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप सभी देखिए, trident गेन 1.56% जो कि अड़तालीस रुपये अस्सी पैसे पर पहुंच गया था। इसने 131% जंप दिखाया है इसके नेट प्रॉफिट में दोस्तों, जो कि एक सौ इक्यासी करोड़ पर पहुंच गया है। On a rise of 39% in revenue. एक बहुत ज़बरदस्त अच्छे रिजल्ट्स में मानता हूँ, इन रिजल्ट्स में बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं, लेकिन कंपनी के पास थोड़ी सी उधारी अभी बाकी है। हालांकि कंपनी इस उधारी को पूरा करने का पूरा पूरा प्रयास कर रही है, लेकिन अभी भी मैं ये मानता हूँ कि जो अभी आंकड़े आए हैं इस क्वार्टर फोर के, वो चौवन परसेंट राइज किया है नेट सेल में। दोस्तों, एक सौ तिहत्तर परसेंट यहाँ पर जंप मारा है नेट प्रॉफिट में, जो कि एक बहुत अच्छे आंकड़े में मानता हूँ। दोस्तों, ये जो आंकड़े हैं इस शेयर के बारे में, इस शेयर की काया पलट कर सकते हैं जिस तरह के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स यहाँ पर trident के आए। दोस्तों, क्या आपकी पोर्टफोलियो में trident कंपनी का शेयर है? यदि है तो कितने शेयर हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। उससे हमें ये अनुभव होगा कि कितने लोग सत्रह रुपये से, जब मैं इस शेयर में सबसे शुरुआत में निवेश किया था, सो सत्रह रुपये का शेयर trident का हुआ करता था, तब से मैं लगातार इस शेयर में निवेशक हूँ और बहुत अच्छी खासी क्वांटिटी इसकी होल्ड करता हूँ। अभी शेयर बहुत अच्छे लेवल पर है और इतने अच्छे आंकड़ों के बाद और आगे जा सकता है। कहाँ तक जाएगा ये हम पता करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर यदि मैं trident का चार्ट देखूँ तो कुछ इस तरह से इसका चार्ट मुझे फॉर्म होता हुआ दिखता है। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि देखिए दोस्तों, दो टाइम इसने 200 ईएमए को सपोर्ट दिया है, ये दोनों टाइम, और उसके बाद उससे ऊपर की तरफ की रैली करने की ये शेयर कोशिश कर रहा है। अब ऐसे में इसमें ब्रेकआउट का लेवल मेरे हिसाब से यहाँ पर पचास रुपये के आसपास बनता है। पचास रुपये से ऊपर का इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट यदि शेयर में हो जाता है तो आप एक अच्छी खासी पोजीशन इसमें बना सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा यहाँ पर बना सकते हैं। क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी आए हैं। हालांकि आज इस शेयर में एक से डेढ़ परसेंट की गिरावट है, जिसका एक कारण हो सकता है मार्केट में जो निगेटिव सेंटीमेंट है उस वजह से इस शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन आने वाला वक्त बहुत अच्छा हो सकता है इस शेयर के लिए। अपसाइड के मूवमेंट आपको लगातार इस शेयर में देखने को मिलेंगे।
बहुत अच्छी तरह कारोबार किया है पिछले कुछ टाइम में और एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग ये शेयर अभी कर रहा है, एक रेंज में फंस चुका है ये स्टॉक। ऐसे में एक ब्रेकआउट आना पचास रुपये के ऊपर अभी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि एक बहुत छोटी सी स्मॉल रेंज में कारोबार हो रहा है और जैसे ही ब्रेकआउट होगा एक बहुत ज़बरदस्त तरीके का अपसाइड मूवमेंट आपको इस शेयर में देखने को मिल सकता है। ऐसे में जो मैं रिसर्च करके आपको बताता हूँ वो अच्छे स्टॉक होते हैं, उनमें अपनी रिसर्च भी सम्मिलित किया करें, साथ ही साथ उसके हिसाब से निवेश करके आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लगातार इस शेयर में निवेशक हूँ और बहुत अच्छी खासी क्वांटिटी इसकी होल्ड करता हूँ। अभी शेयर बहुत अच्छे लेवल पर है और इतने अच्छे आंकड़ों के बाद और आगे जा सकता है, कहाँ तक जाएगा ये हम पता करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पर यदि मैं trident का चार्ट देखूँ तो कुछ इस तरह से इसका चार्ट मुझे फॉर्म होता हुआ दिखता है। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि देखिए दोस्तों, दो टाइम इसने 200 ईएमए को सपोर्ट दिया है, ये दोनों टाइम, और उसके बाद उससे ऊपर की तरफ की रैली करने की ये शेयर कोशिश कर रहा है। अब ऐसे में इसमें ब्रेकआउट का लेवल मेरे हिसाब से यहाँ पर पचास रुपये के आसपास बनता है। पचास रुपये से ऊपर का इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट यदि शेयर में हो जाता है तो आप एक अच्छी खासी पोजीशन इसमें बना सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा यहाँ पर बना सकते हैं। क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी आए हैं। हालांकि आज इस शेयर में एक से डेढ़ परसेंट की गिरावट है, जिसका एक कारण हो सकता है मार्केट में जो निगेटिव सेंटीमेंट है उस वजह से इस शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन आने वाला वक्त बहुत अच्छा हो सकता है इस शेयर के लिए। अपसाइड के मूवमेंट आपको लगातार इस शेयर में देखने को मिलेंगे। बहुत अच्छी तरह कारोबार किया है पिछले कुछ टाइम में और एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग ये शेयर अभी कर रहा है, एक रेंज में फंस चुका है ये स्टॉक। ऐसे में एक ब्रेकआउट आना पचास रुपये के ऊपर अभी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि एक बहुत छोटी सी स्मॉल रेंज में कारोबार हो रहा है और जैसे ही ब्रेकआउट होगा एक बहुत ज़बरदस्त तरीके का अपसाइड मूवमेंट आपको इस शेयर में देखने को मिल सकता है। ऐसे में जो मैं रिसर्च करके आपको बताता हूँ वो अच्छे स्टॉक होते हैं, उनमें अपनी रिसर्च भी सम्मिलित किया करें, साथ ही साथ उसके हिसाब से निवेश करके आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।